हे बच्चा लोग, welcome to Doubtnut. कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं, स्वस्थ हैं, खुश हैं और इसके साथ साथ अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं। मैं हूं विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम बात कर रहे थे अपने चैप्टर नंबर 1 की। कौन सा था चैप्टर नंबर 1? जीव जगत, जिसको क्या कहते हैं हम, the living world, right. तो इस लेक्चर को हम आगे बढ़ाते हैं अपने इस चैप्टर के साथ और हम जल्दी से देख लेते हैं कि आज इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो भाई सबसे पहले हम पढ़ेंगे वर्गीकरण का आधार, ठीक है, फिर पढ़ेंगे वर्गीकरण, ठीक, उसके बाद वर्ग की संवर्ग, फिर एक छोटा सा टॉपिक है टेक्सा। उसके बाद हम कुछ उदाहरण को देखेंगे जिनकी वजह से आप सभी को ये चैप्टर, ये लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आएगा। क्योंकि बहुत से बच्चे चाहते थे कि मैम ये, ये वाला जो लेक्चर है जल्दी से आइए, ठीक है, इसको लेकर, क्योंकि वर्ग की संवर्ग को समझने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। लेकिन बच्चा लोग, टेंशन की कोई भी जरूरत नहीं है, बहुत आसान तरीके से इसको आज हम समझने वाले हैं। ओके, तो चलिए जल्दी से चलते हैं और शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। किसके साथ? यस, हमेशा की तरह अपने एक रिकैप के साथ। हम देखते हैं कि अपने लास्ट लेक्चर में हमने क्या बात करी थी। लेकिन उससे पहले जिन बच्चों ने आज पहली बार ये क्लास ज्वाइन करी है उनको समझ में नहीं आ रहा होगा कि एक्चुअली में अभी चल क्या रहा है, ठीक है, थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होगा। तो प्लीज बच्चा लोग, अगर आप आज नए हो तो पहले, मतलब इस क्लास के बाद आप पहले की वीडियोस भी जरूर देखिएगा, ठीक है। आपको इस चैप्टर समझने में बहुत आसानी होगी कि बेसिकली आज हमने पढ़ा क्या है, ठीक है। ओके, तो चलिए जल्दी से एक रिकैप लेते हैं। हमने बात करी थी कि वैज्ञानिक नाम, ठीक है, वैज्ञानिक नाम हमने ये लिखना सीखा था, है ना, यही लिखना सीखा था हमने। किसकी हेल्प से सीखा था? हमारे मिस्टर कैरोलस लीनियस, कैरोलस लीनियस, ठीक है। अब ये जो कैरोलस लीनियस थे, इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने एक, इन्होंने वैज्ञानिक नाम लिखने की एक टेक्निक बनाई, ठीक है, एक टेक्निक बनाई, ठीक। उस टेक्निक को इन्होंने क्या नाम दिया? उस टेक्निक को इन्होंने नाम दिया द्विपदनाम, द्विपदनाम पद्धति, ठीक है। उन्होंने क्या नाम दिया? द्विपदनाम पद्धति, ठीक है। इसमें, इस द्विपदनाम पद्धति में इन्होंने क्या कहा?
इसमें इन्होंने क्या कहा कि भाई यहाँ दो पद होते हैं, ठीक है, एक कौन सा हो गया वंश, ठीक है, दूसरा कौन सा हो गया जाति। और यहाँ पर हमने इन नियमों को भी देखा था कि किसी भी जीव का नाम लिखने से पहले हमें उसका वर्गीकरण पता होना चाहिए, ठीक है। नाम लिखने से पहले हमें क्या पता होना चाहिए, उसका वर्गीकरण, ठीक है, वर्गीकरण, ठीक है, वर्गीकरण पता होना चाहिए, तभी तो जो है आप उसका नाम लिख पाओगे। और जिसके लिए हमें उन नियमों को फॉलो करना पड़ेगा, लेकिन फॉलो तब करोगे जब आपको समझ में आएगा, राइट। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी को नियम याद होंगे। हम्म, चलिए अब यहाँ पे वर्गीकरण पता होगा, लेकिन आज की क्लास में हम बात करेंगे वर्ग की संवर्ग की, ठीक है। आज हम बात करेंगे वर्ग की संवर्ग, ठीक है। अब हमने देखा था कि ये जो द्विपद नाम पद्धति है, ठीक है, ये जो द्विपद नाम पद्धति है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक तो वंश है और एक जाति है, दो पद है यहाँ पे हमारे पास, ठीक है। अब ये लिखना तभी पॉसिबल है, ये लिखना तभी पॉसिबल है जब हमको वर्गीकरण करना आता हो। जब हमको क्या होगा, वर्गीकरण करना आता हो। अगर आपको वर्गीकरण करना ही नहीं आएगा तो भाई इन दोनों का पता होने का फायदा भी क्या है, राइट। तो आज की क्लास में हम क्या बात करेंगे, हम बात करेंगे वर्ग की संवर्ग के बारे में, इसके बारे में बात करेंगे हम, ठीक है। लेकिन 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 यहाँ पर जीवों का वर्गीकरण करना आना चाहिए, तभी तो हम इसके बारे में पूछ मतलब बात कर सकते हैं, है ना। और वर्गीकरण करने से भी पहले भाई हमें उसका आधार पता होना चाहिए कि अगर मैं वर्गीकरण कर रही हूँ, क्लासिफिकेशन कर रही हूँ, तो इसका आधार क्या है, ठीक है। सपोज कीजिए कि मेरे पास दो चॉकलेट है, एक मेरे पास डेयरी मिल्क है, एक मेरे पास किटकैट है, तो इन दोनों चॉकलेट को मैं कैसे क्लासिफाइड करूंगी, क्लासिफाई करूंगी, बताइए, जल्दी से बताइए। ओके चलिए ठीक है, इसको कंटिन्यू करते हैं। मैं बताती हूँ कि भाई मैं कहूंगी ये जो डेयरी मिल्क है ना, ये तो कैडबरीज की है और ये जो किटकैट है वो नेस्ले की है, है ना। अब जो डेयरी मिल्क है ना, इसका कवर तो कौन सा है, ब्लू। ये जो किटकैट है इसका कलर क्या है, रेड है।
इन दोनों के टेक्सचर में डिफरेंस है, है ना, इन दोनों का टेस्ट अलग है। तो मुझे पता है कि अगर मैं इन्हें एक दूसरे से अलग कर रही हूँ तो उसका बेस क्या है, राइट। तो ऐसे ही जब आप किसी जीव को वर्गीकृत करते हो, क्लासिफाई करते हो, तो आपको पता होना चाहिए किस बेसिस पे कर रहे हो, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम कि वर्गीकरण का आधार क्या है। तो भाई वर्गीकरण का आधार जो है, इसके लिए हमें पता होना चाहिए कि भाई जीव क्या है, कौन सा है, मतलब वो पादप है या जंतु है। सबसे पहले तो यही पता होना चाहिए, राइट। उसके बाद हम देखें, अब ठीक है, अच्छा ऐसा समझिए, हम जानते हैं कि हमारे इस पृथ्वी पे ना बहुत सारे बहुत सारे जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे, ठीक है। अब सबका नाम याद रखना तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर मैं पहली बार क्लास लेती हूँ तो देखो पहली बार में पॉसिबल नहीं है ना कि मुझे सब बच्चों के नाम याद हो जाए, ठीक है। तो इसी तरीके से जब आप जो है इनके नाम याद करना शुरू करोगे तो आप भी बोलोगे कि मैम ये तो बहुत मुश्किल हो पा रहा है, हुँ? तो इसीलिए इन सब पढ़ाई को, इस समझ को इजी करने के लिए, आसान बनाने के लिए हमारे वैज्ञानिकों ने क्या किया, टेक्निक बनाई, ठीक है। उन्होंने क्या टेक्निक बनाई, द्विपदनाम, ठीक है, ये टेक्निक थी द्विपदनाम। अब इसके हिसाब से मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि इसके हिसाब से क्या था कि भाई एक वंश और एक जाति, ये दो पद थे इसमें, ठीक है। अब ये दोनों पता होने के बाद भी हमें क्या चाहिए कि अगर मेरे पास कुछ जीव हैं, ठीक है, तो उन जीवों के बारे में मैं मुझे क्या पता होना चाहिए कि ये पादप हैं या जंतु हैं। अगर पादप है तो उन्हें एक तरफ कर दूंगी, जंतु है तो उन्हें एक तरफ कर दूंगी, है ना। ऐसे ही करेंगे हम, मिक्स तो नहीं कर देंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे, ठीक है। तो उन सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले देखेंगे कि हम उन्हें पहचान रहे हैं या नहीं। पहचानना, ठीक है, सबसे पहले क्या काम होगा हमारा, उन्हें पहचानना, करेक्ट। अब ठीक है, हमने पहचाना कि ठीक है ये दोनों इस सेम कैटेगरी से हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे हमें क्या देखना पड़ेगा कि भाई उसका एक्सटर्नल जो, उसके एक्सटर्नल जो है फैक्टर्स वो क्या है, मतलब उसके बाह्य बाह्य गुण कौन से हैं, ठीक है। पहला तो ये देखेंगे। तो बाह्य गुण क्या हो जाएगा कि ठीक है भाई अगर ये शेर और ये चीता है तो इन दोनों के बाह्य गुण क्या है, दोनों की पूंछ है, दोनों की दो आंखें हैं, दोनों के दो कान है, ठीक है, दोनों के मूछे भी हैं, दोनों दहाड़ते भी हैं, खूब तेज दौड़ते हैं, ये सब क्या है, ये सब एक्सटर्नल चीजें हैं, ठीक है।
उसके बाद क्या देखूंगी मैं? आंतरिक, ठीक है, आंतरिक गुण देखूंगी, ठीक है, कि भाई इसके अंदर जो पाचन क्रिया हो रही है दोनों में एक सी हो रही है, दोनों के अंदर दिमाग है, हम्म, दोनों के पास क्या है, स्टमक है, किडनी है, ये सब चीजें, तो भाई वो भी ऑल सेम ही होंगी, ठीक है, तभी तो एक ही कैटेगरी में आएंगे, ठीक है। तो ये दोनों क्या होंगे? सेम होंगे, <coughs> ठीक है, ओके। अब जब मैंने उसको पहचान लिया है फिर क्या होगा? जब मैंने उसको पहचान लिया है तो फिर क्या होगा? उसका वर्गीकरण होगा, वर्गीकरण, ठीक है। फिर क्या हुआ? उसका वर्गीकरण हुआ, राइट। अब जब वर्गीकरण होगा तो हमें क्या पता होना चाहिए? क्या पता होना चाहिए? आप अगर किसी चीज का वर्गीकरण करते हैं तो क्या करेंगे कि भाई गुणों की समानता होनी चाहिए, तो यहाँ क्या होनी चाहिए? गुणों की समानता, ठीक है। चलो जी, हमने वर्गीकरण भी कर दिया। अब जब वर्गीकरण कर दिया है उसके बाद ही हम क्या कर पाएंगे? उसका वैज्ञानिक नाम रख पाएंगे, ठीक है, वैज्ञानिक नाम, ठीक है, हम उसका वैज्ञानिक नाम रख पाएंगे, ठीक है, ओके। तो आज जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे वर्गीकरण की, ठीक है, क्योंकि सब कुछ क्या है, इसी के ऊपर टिका हुआ है, क्लासिफिकेशन के ऊपर टिका हुआ है, ठीक है। हम बात करेंगे कि ये कैसे होता है, क्या होता है इसमें, ठीक है। यहां तक सभी को समझ में आया? चलो जल्दी से हम आगे बढ़ते हैं फिर, ठीक है। तो वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो ये जो स्टडी है इसको इजी करने के लिए, किसकी, वर्गीकरण की स्टडी को इजी करने के लिए एक न्यू टेक्निक बनाई, ठीक है, एक न्यू टेक्निक बनाई और इसी को क्या बोलते हैं हम, वर्गीकरण कहते हैं। एक नई टेक्निक जिससे ये सब चीजें समझने में आसानी हो, उसे हमने क्या बोला, वर्गीकरण बोला, क्लासिफिकेशन। अब क्लास में क्या है, गर्ल्स और बॉयज दोनों है, ठीक है, तो क्या होता है, क्लासिफिकेशन कैसे होगा कि भाई ये गर्ल है या बॉय है, ठीक है, जेंडर से होता है, ठीक है, कि ये मेल है और ये फीमेल है, क्लासिफिकेशन हुआ है ना। इसी तरीके से वर्गीकरण यानी क्लासिफिकेशन, ये यहाँ पे क्या हुआ, एक नई टेक्निक बनाई, उस टेक्निक को क्या कहा हमने कि भैया ये वर्गीकरण है, ठीक है, और इससे हमें जंतुओं को क्लासिफिकेशन करने में हेल्प मिलती है, ठीक, ओके।
सबसे पहला है, यद्यपि सभी जीवों का अध्ययन करना लगभग असंभव है, इम्पॉसिबल है कि आप सारे के सारे जीवों को पढ़ लो, ठीक है, इसीलिए ऐसी युक्ति बनाने की आवश्यकता है जो इसे संभव कर सके। वैज्ञानिकों ने सोचा कि भाई इतने सारे जो जीव हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि बहुत सारे जीव हैं, उन सभी का नाम याद रखने में बहुत दिक्कत होगी, इम्पॉसिबल है। तो वैज्ञानिकों ने भी सोचा कि भाई कैसे होगा, तो उन्होंने इस प्रोसेस के लिए जो टेक्निक बनाई उसको वर्गीकरण कहा कि भाई वर्गीकरण कर देते हैं, आसानी हो जाएगी समझने में, ठीक है, ओके। फिर है वर्गीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें कुछ सरलता से दृश्य गुणों से आधार पर सुविधाजनक वर्ग वर्गीकृत किया जा सके। हम्म, ठीक है, इसीलिए विशेषीकरण, हाँ, इसीलिए विशेषीकरण, पहचान, वर्गीकरण तथा नाम पद्धति आदि प्रक्रम या प्रणाली जो प्रणाली है जो वर्गीकी या वर्गीकरण विज्ञान के आधार हैं। वर्गीकरण का आधार क्या है? विशेषीकरण पहला, मतलब उनमें ढूंढना कि इसमें स्पेशल चीज क्या है, विशेष, स्पेशल, है ना। तो पहले किसके, पहले कौन से बेस पे करेंगे? इसी पे, विशेषीकरण पे, ठीक है, ओके। दूसरा पहचानना, ठीक है, या पहचान कि ठीक है मैंने पहचान लिया कि ये कुत्ता है या बिल्ली है, ये गुलाब का पेड़ है या गेंदे का, ठीक है। फिर वर्गीकरण यानी कि वही क्लासिफिकेशन करना, ठीक है। फिर नाम पद्धति, उनका नामकरण करना, नाम रखना, ठीक है। ये ऐसे सिस्टम है जो कि वर्गीकरण विज्ञान के आधार है। इन्हीं के बेसिस पे क्या होता है, वर्गीकरण साइंस चलता है, क्लासिफिकेशन साइंस चलता है, ठीक है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? आगे बढ़े, ओके। काफी समय से मानव विभिन्न प्रकार के विषय में जानने और उनकी विविधता सहित उनके संबंध में रुचि लेता है। हम जो ह्यूमन बीइंग होते हैं, हम कैसे होते हैं? हम बहुत ज्यादा क्यूरियस होते हैं, हम बहुत सारी चीजों के बारे में जानना चाहते हैं और बहुत जल्दी चाहते हैं कि काश हम ये भी जान लें, हम वो भी जान लें, हमें सब कुछ आ जाए, ठीक है। हम्म, अध्ययन की इस शाखा को वर्गीकरण पद्धति, इस क्यूरियोसिटी को उन्होंने क्या बोला? वर्गीकरण पद्धति, ठीक है, या फिर सिस्टमैटिक्स, ठीक है। सिस्टमैटिक क्या है, इसका संबंध किससे है? इसका संबंध है किससे? संबंध जीवों के विकास से, जीवों के विकास से, ठीक है, जीवों के विकास से। सिस्टमेटिक का मतलब क्या हुआ, इसका रिलेशन किसके साथ है, जीवों के विकास से। अब सिस्टमेटिक शब्द लैटिन का शब्द है, ये कहां से आया है, लैटिन से आया है, जिसका मतलब है जीवों को नियमित व्यवस्था, जीवों की नियमित व्यवस्था मतलब कहां रहेगी, बताइए ये व्यवस्था कहां रहेगी, जीवों की नियमित व्यवस्था कहां रहेगी? अरे भाई ये रहेगी जीवों के, जीवों के वर्गीकरण से। ये कलर आपको दिखाई नहीं देगा ना यहाँ पे, ओके। ये कहाँ रहेगी, जीवों के, जीवों के वर्गीकरण, ठीक है, में। जैसे जाति हो गया, ठीक है, और गण है, कुल है, वंश है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, ठीक है, ओके। अब लीनियस ने अपने पब्लिकेशन का टाइटल सिस्टमेट सिस्टेमा नेचर, नेचर रखा, ठीक है। जो लीनियस थे हमारे, इन्होंने एक बुक छापी, ठीक है, उस बुक का नाम क्या रखा, सिस्टेमा नेचर, ठीक है, ओके। तो वर्गीकरण पद्धति में पहचान नाम पद्धति, पहचान नाम पद्धति तथा वर्गीकरण को शामिल करके इसके क्षेत्र को बढ़ा दिया। ये जो सिस्टेमा नेचर था इसमें इन्होंने क्या शामिल किया कैरोलस ने, पहचान, नाम पद्धति, वर्गीकरण। जब ये कर दिया तो क्या हुआ, इसका क्षेत्रफल बढ़ गया, ठीक है, नेचर का जो एरिया था वो बढ़ गया कि भाई अब ज्यादा पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो हमारे जीवों के वर्गीकरण में जाति, गण, कुल, ठीक है, वंश, ये सब जो था, चलिए इसको समझते हैं। अब इतना भी मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा थोड़ा सा साथ दीजिए, मैं पढ़ा रही हूं, आप समझिए, बहुत आसानी से समझ में आएगा, ठीक है। आगे बढ़े, ओके। चलो वर्गिकी संवर्ग, ठीक है, अब हम बात करते हैं वर्गिकी संवर्ग के बारे में।
तो भाई हम जानते हैं कि जो विश्व है ये बहुत बड़ा है, हुँ? बहुत सारे जीव जंतु हैं, बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, हुँ? और सबके बारे में पढ़ना इतना आसान नहीं है कि हम एक साल में, दो साल में, तीन साल में सब कुछ पढ़ लें, नहीं, नहीं है पॉसिबल। ठीक है, चलिए ठीक है। ये जो हमारा वर्ग की संवर्ग है यानी कि टेक्सोनॉमिक कैटेगरी है, इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। हाँ, हम एग्जाम्पल लेते हैं हमारे इस विश्व का। हम्म, विश्व में क्या है? देश है, विदेश है, क्या है और जिले हैं, गांव हैं, शहर हैं, ठीक है, ये सब चीजें आती हैं। ओके, तो हम शुरुआत करते हैं सबसे छोटी जगह से, जो मैं हूँ। हम्म, मैं, ठीक, मैं हूँ। मैं कहाँ रह रही हूँ? मैं एक गांव में रह रही हूँ। ठीक है, मैं कहाँ रह रही हूँ? एक गांव में। पर मैं क्या हूँ? मैं एक स्पीशीज हूँ। ठीक है, मैं एक जाति हूँ। मनुष्य एक जाति तो है, मैं एक जाति हूँ। ठीक है, ओके। मैं कहाँ रहती हूँ बच्चों? मैं एक गांव में रहती हूँ। ठीक है, अब गांव क्या हुआ भाई? हाँ, गांव क्या हुआ? जातियों का समूह। ठीक है, जातियों का समूह। ये, ये क्या है? छोटी इकाई है। ठीक है, अब ये जो गांव है, ये गांव क्या होता है? अलग-अलग विभिन्नताओं से मिलके बना हुआ होता है। ठीक है, क्या होता है गांव में? तरह-तरह के लोग रहते हैं। हाँ, वहां पे क्या होता है? एक गांव में क्या होता है, आप लोग बहुत सारे लोग होंगे जो गांव से बिलोंग करते होंगे, तो गांव में क्या होता है, अलग-अलग जातियों के लोग रहते हैं ना। हम्म, तो मैं क्या हूँ? मैं एक जाति हूँ। मैं कहाँ रहती हूँ? गांव में हूँ। और जो गांव क्या है, ये समूह है किनका? अलग-अलग जातियों के लोगों का। हम्म, ठीक है, अब चलो, ये जो गांव होता है तो ये खूब सारे गांव मिलके क्या बनाते हैं? जिला बनाते हैं। ठीक है, क्या बना दिया? जिला। ठीक है, तो जिला क्या होता है? जिला क्या होता है जी बताइए? जो गांव होते हैं, गांव का समूह। ठीक है, जो गांव होते हैं उनका समूह क्या कहलाएगा? जिला कहलाएगा। ठीक है, अब जिले, जो जिला होता है, जब खूब सारे जो जिले होते हैं उनका समूह मिलके क्या कहलाएगा? बहुत सारे जिलों का समूह मिलकर क्या बनाएगा बताइए? राज्य, है ना? क्या? जिलों का समूह, जिलों का समूह।
ठीक है, खूब सारे जो जिले ने मिलके क्या बना दिया? राज्य बना दिया। अब ये जो राज्य है ये खूब सारे राज्यों को मिलाकर क्या बनाएगा? देश बनाएगा, है ना। क्या करेगा ये? राज्यों का समूह, ठीक है। और ये जो देश है तो खूब सारे देश मिलके क्या बनाते हैं भाई? खूब सारे देश मिलके क्या बनाते हैं? विश्व, ठीक है। आ गए हम इस पे, हम यही तो बात कर रहे थे, विश्व क्या है, किन किन चीजों से मिलके बना हुआ है? इन्हीं सब चीजों से मिलके बना हुआ है, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर हम वर्गीकी संवर्ग की बात करते हैं तो सबसे छोटी इकाई क्या है? जाति, ठीक है, यानी कि स्पीशीज, ठीक है। अब जातियों से मिलके क्या बनता है? जातियों से मिलके क्या बना भाई? वंश बना, ठीक है, यानी कि जीनस। वंश से क्या बना बताइए? कुल बना, कुल यानी कि फैमिली, ठीक है। अब फैमिली से क्या हुआ? फैमिली से बना गण, ठीक है, जिसको क्या बोलेंगे हम? ऑर्डर, ठीक है। फैमिली, कुल से क्या हुआ? गण बना। अब गण से क्या बनेगा बताइए जल्दी भाई? गण से बना हमारा वर्ग, वर्ग यानी कि क्लास, ठीक है। क्लास से क्या बनेगा? संघ, संघ यानी कि फाइलम, ठीक है, संघ बना, फाइलम, ठीक है। और फाइलम से क्या बनेगा बच्चा लोग? फाइलम से जी बना हमारा जगत यानी कि किंगडम, किंगडम। अब यहाँ पर ये जाति होती है, ये क्या होती है? सबसे छोटी इकाई होती है, छोटी इकाई, ठीक है। ये क्या हुई आपकी? सबसे छोटी इकाई हुई, छोटी इकाई, ठीक है। और जगत क्या हुआ? जगत क्या हुआ? बड़ी इकाई, बड़ी इकाई। अच्छा, ये जो फाइलम है, ठीक है, ये जो फाइलम है, ये फाइलम क्या है? ये एनिमल्स के बारे में क्या होगा? एनिमल्स के बारे में इसको हम बोलेंगे संघ, ठीक है, एनिमल्स या जंतु की बारी में इसको क्या बोलेंगे हम? संघ बोलेंगे। और जब पादप होंगे, पादप के लिए क्या बोलेंगे इसको? डिवीजन। ठीक है, क्या बोलेंगे पादपों में? डिवीजन। और जब एनिमल्स होंगे तो क्या कहेंगे इसको हम? संघ। ठीक है, सबसे छोटी इकाई हमारी क्या हो गई? जाति। और बड़ी क्या है? जगत। तो इस जगत में सब कुछ है। इस जगत में संघ भी है, वर्ग भी है, गण भी है, कुल भी है, वंश भी है और जाति भी है। हम्म, शुरुआत कहाँ से हुई? जाति से हुई। ठीक है, यहां तक सभी को समझ में आया? कोई डाउट? ओके, चलो ठीक है। अब जातियों में, अच्छा ठीक है, सबसे ज्यादा समानताएं किस में पाई जाती हैं? हम्म, सबसे ज्यादा जो समानताएं होती हैं वो किस में पाई जाती है? जातियों में पाई जाती है। ठीक है, जाति में क्या होती है? समानताएं पाई जाती हैं, समानताएं। ठीक है, सबसे अधिक अधिक समानताएं किसमें होती है? जाति में देखी जाती है। चलो एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे शेर, चीता, ठीक है, और बाघ। ठीक है, ये सब है। इनमें क्या है? इनके एक्सटर्नल फीचर्स हैं और कुछ इंटरनल है। तो एक्सटर्नल फीचर्स की अगर हम बात करेंगे तो लगभग तीनों सेम होते हैं और इंटरनल तो सबके सेम होते ही है। और ये किसमें आ रहे हैं? एक ही जाति में आ रहे हैं। हम्म, ठीक है, ओके। तो जाति के बाद क्या है हमारा? वंश है। ठीक है, तो वंश क्या है? तो भाई जो वंश होता है ये आ, वंश में संबंधित स्पीशीज जो होती है, ये जो संबंधित स्पीशीज है ये इनका वर्ग आता है। ठीक है, वंश में क्या आ रहा है? जातियों का वर्ग आ रहा है। ठीक है, मतलब वंश समीपस्थ, मतलब समीप मतलब पास का जो वंश है वो समीपस्थ संबंधित स्पीशीज, जो समीपस्थ संबंधित स्पीशीज का एक समूह है। वंश किसका समूह है? वंश समूह है जाति का। ठीक है, जैसे गांव, गांव जो था वो किसका समूह था? लोगों का, जहां पे समानताएं सबसे ज्यादा थी। अगर आप एक गांव से दूसरे गांव में जाओगे तो क्या होगा भाई, वहां पे आपके हो सकता है रहन सहन बदल जाए, खाना पीना बदल जाए, आपकी बोली तो बिल्कुल ही बदल जाती है। अगर आप एक गांव से दूसरे गांव, तीसरे गांव जा रहे हो ना, तो आपकी भाषा बदल जाती है। ठीक है, ये तो आप भी जानते होंगे बहुत अच्छे से। ठीक है, ओके। वंश के बाद हमारा आता है कुल। ये कुल क्या है? जिसमें संबंधित वंश आते हैं। कुल में क्या आ रहे हैं? कुल में आपके वंश आते हैं। ठीक है, ओके। फिर आता है हमारा गण। गण क्या है? ये उच्चतर वर्ग होता है। क्या होता है ये? उच्चतर वर्ग।
ठीक है, उच्चतर वर्ग होने के कारण, उच्चतर वर्ग होने के कारण यहाँ क्या होता है, यहाँ पर कुलों का समूह होता है। ठीक है, यहाँ पर कुलों का समूह होता है। ओके, ठीक है। अब इस गण के बाद क्या आता है, और हाँ, इन कुलों में क्या होता है, लक्षण समान होते हैं। ठीक है, हम्म, फिर गण के बाद हमारा आया वर्ग। अब इस सम, इस संवर्ग में संबंधित ये जो ये जो वर्ग है इसमें संबंधित गण आते हैं। इसमें क्या आ रहे हैं, गण आ रहे हैं। ठीक है, जैसे कि प्राइमेटा जो होते हैं, प्राइमेटा कौन है, बंदर है, गोरिल्ला है, गिब्बन है, ये सब किसमें आएंगे, फिर हमारे इसमें आएंगे। ठीक है, अब वर्ग के बाद क्या है, संघ है। संघ में क्या है, मछली है, उभयचर है, सरीसृप है, ठीक है, और क्या है, स्तनधारी है, ये सब किसमें आएंगे, ये सब संघ में आएंगे, संघ में। ठीक है, समान गुण, समान गुण जैसे कि पृष्ठरज्जु, जिसे क्या बोलते हैं हम, नोटोकॉर्ड बोलते हैं। ठीक है, ओके, और पृष्ठीय खोखला तंत्रिका, ओके, के आधार पर इन सबको कॉर्डेटा में रखा गया है। ठीक है, यानी संघ में। उसके बाद सबसे आखिर में हमारे पास आता है जगत, जो विभिन्न संघों से मिलके बना हुआ है, विभिन्न संघों का समूह है। ठीक है, यानी कि सबसे उच्चतम संवर्ग है ये। ठीक है, सबसे उच्चतम संवर्ग है ये। तो ये सब था हमारा टेक्सोनॉमिक कैटेगरी, ये आपको याद रखनी पड़ेगी। ठीक है, चलिए ठीक है, अब बढ़ते हैं हम आगे। अच्छा, एक शब्द आता है टेक्सा। हाँ, एक शब्द है ये टेक्सा, ये क्या है बताइए। <laughs> ठीक है, ये क्या होता है, जो वर्गीकरण होता है ना, वर्गीकरण, ठीक है, उसके क्या होते हैं, अलग अलग पद होते हैं। हाँ, इस वर्गीकरण के अलग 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 क्या होते हैं, पद होते हैं, है ना, अलग अलग पद होते हैं। ठीक है, होते हैं। अब ये जो होते हैं सारे पद जो होते हैं ये अलग अलग, ठीक है, ये मिलकर क्या बनाते हैं, ये पूरा, ये जो पद है सारे, ये मिलकर पूरा क्लासिफिकेशन बनाते हैं। ठीक है, पूरा वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन यानी कि वर्गीकरण बनाते हैं। ठीक है, ये जो पद हैं जैसे कुल, गण, है ना, जाति, ये सब मिलके कुल, गण, जाति, वंश, संघ, ये सब क्या है, ये सब पद हैं, अलग अलग पद हैं। ठीक है, ये सब मिलके क्या बनाते हैं, क्लासिफिकेशन बनाते हैं। ठीक है, क्लासिफिकेशन मतलब वर्गीकरण। ठीक है, हम्म, तो ये सब मिलके क्या बना रहे हैं, टेक्सा बना रहे हैं।
ठीक है, वंश, कुल, जाति, ये सब आगे पीछे हो रहे हैं, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, मैं आगे पीछे लिख रही हूँ ऐसे ही, ठीक है। संघ, जगत, गुण, ठीक है, और कौन सा था? आ, वंश, कुल, जाति, संघ, जगत, ठीक है, ये सब मिलके क्या बना रहे हैं? ये सब एक पद ये है, एक पद ये है, ठीक है, ये भी पद है, ये भी पद है, ये भी पद हुआ, ये भी हुआ, ये भी हुआ, ये भी हुआ। अब ये सब पद मिलके क्या बना रहे हैं? टेक्सा बना रहे हैं। अभी समझ में आया? <coughs> ये सब पद मिलके टेक्सा बना रहे हैं। ओके, यहाँ तक क्लियर है बिल्कुल? चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, ठीक है, अब ठीक है, अब हमारा वर्ग की संवर्ग है। यहाँ समझिए कि वर्गीकरण एकल सोपान क्रम नहीं है। एकल सोपान मतलब सिर्फ एक चीज से आप वर्गीकरण नहीं कर सकते हो। इसमें पदानुक्रम सोपान होता है। पदानुक्रम हमने पढ़ा ना अभी, क्या पढ़ा कि भाई जाति, वंश, ये पदानुक्रम है, ऊपर की तरफ जा रहे हैं ना, सबसे छोटा उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, तो ये क्या है? पदानुक्रम सोपान होते हैं, जिसमें प्रत्येक सोपान मतलब हर एक सोपान क्या होता है? पद अथवा वर्ग को प्रदर्शित करता है। मैंने क्या बोला? प्रत्येक सोपान पद को क्या कर रहा है? क्या कर रहा है? प्रदर्शित कर रहा है, है ना? ओके, क्योंकि संवर्ग समस्त वर्ग की व्यवस्था है, इसीलिए इसे वर्ग की संवर्ग कहते हैं, ठीक है, ओके। और तभी सारे संवर्ग मिलकर वर्ग की पदानुक्रम बनाते हैं। वर्ग की पदानुक्रम ये पढ़ा ना हमने, सारे संवर्ग मिलकर क्या बना रहे हैं? वर्ग की पदानुक्रम बना रहे हैं, ठीक है। प्रत्येक संवर्ग वर्गीकरण की एक इकाई को प्रदर्शित करता है। हम्म, एक इकाई, हर एक पद वर्गीकरण की इकाई को बनाता है। जैसे जाति है, ये भी क्या है? टेक्सॉन है, ठीक है। और वंश है, वंश क्या है? ये भी टेक्सॉन है, ठीक है। तो ये सब क्या कर रहा है? ये एक इकाई को प्रदर्शित कर रहा है। वास्तव में ये एक पद को दिखाता है, उसे प्रायः वर्गक या टेक्सॉन कहते हैं, ठीक है।
इनको टेक्सॉन कहते हैं हम। जो भी इकाई है उसको क्या बोलेंगे हम? टेक्सॉन बोलेंगे, ठीक है, ओके, ठीक है। यहाँ पर एक बात आती है कि भाई ये जो सात, क्या है ये सात, ये जो सात पद हैं इनको आप याद कैसे करोगे, है ना? इनको याद करने में टफ टफ होता है ना, थोड़ा सा मुश्किल होती है। तो चलो एक छोटा सा, अच्छा ठीक है, एक छोटी सी ट्रिक से पहले आगे ही समझ लेते हैं। सभी ज्ञात जीवों के वर्गीकीय अध्ययन से सामान्य संवर्ग जैसे जगत, हमने कहा था सबसे उच्चतर इकाई है, संघ या फाइलम, भाग पौधों के लिए, वर्ग या क्लास, गण यानी फैमिली, वंश यानी जीनस और जाति स्पीशीज का विकास हुआ था। <coughs> ओके, जीवों तथा प्राणियों दोनों में स्पीशीज सबसे निचले संवर्ग में आती है, चाहे जीव है या प्राणी है, दोनों में जो स्पीशीज है वो सबसे नि, सबसे नीचे की होती है, ठीक है, ओके, ठीक है। चलिए अब मैं बात बात कर रही थी ना कि समझने की, कि भाई चलो एक छोटी सी ट्रिक समझते हैं, तो चलो देखते हैं कि वो ट्रिक क्या है। चलिए फिर हम बात करते हैं अपनी छोटी सी ट्रिक की, जिसके बारे में हमने अभी कहा था कि एक छोटी सी ट्रिक है जिससे आप इन सभी पदों को याद कर सकते हैं, ठीक है। तो लिखो सबसे पहले कपिल, कपिल, ओके, है कोई यहाँ पे कपिल? से हाय, ओके, कपिल कॉफ जीएस। हम्म, अब ये जो कपिल है, कपिल में से हमारे पास क्या आएगा भाई? कपिल का के क्या है हमारा? किंगडम, ठीक है, किंगडम, ओके ओके जी। उसके बाद हमारा पी से क्या आएगा? फाइलम, ठीक है, पी से क्या आया हमारा? फाइलम आया, ओके। देन उसके बाद सी से क्या आएगा हमारा? क्लास, ठीक है। ओ से क्या आएगा हमारा? ऑर्डर, ठीक है। एफ से क्या आया हमारा? फैमिली, ठीक, एफ से क्या आया हमारा? फैमिली।
G for genus, okay, और एस फॉर स्पीशीज, है ना इजी। कपिल कॉफ जीएस, ठीक है। K for kingdom, P for phylum, C for class, O for order, F for family, G for genus और एस फॉर स्पीशीज, ठीक है। किंगडम क्या होता है जी, बताइए किंगडम क्या हुआ? किंगडम हमारा जगत है, ठीक है। फाइलम क्या है? संघ, ठीक है। क्लास क्या है हमारा? वर्ग। ऑर्डर क्या है हमारा? गण, ठीक है। ऑर्डर क्या है हमारा? गण। फैमिली क्या है? कुल। जीनस क्या है? वंश, है ना। और स्पीशीज क्या है? जाति। करेक्ट है बिल्कुल, है ना। इसको अच्छे से समझ लेना आप, कपिल कॉफ जीएस, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अपने ट्रिक को यही हम बाय बाय बोलते हैं, ठीक है, और चैप्टर को आगे कंटिन्यू करते हैं। ओके, आहा, क्या है ये हमारे पास, बताइए? ये हायरार्की लेवल है ना, हम्म, किसका? मनुष्य का, ठीक है। हम जो मनुष्य हैं, हमारी स्पीशीज क्या है? सेपियंस। हम्म, फिर सेपियंस है हमारी, और जीनस क्या है हमारा? होमो। चलो ऊपर से शुरू करते हैं, ठीक है। लाइफ यानी कि लिविंग, हम कौन है? हम सब लिविंग है, हम सब लोग जिंदा हैं, राइट। ओके, डोमेन क्या है हमारा? यूकैरियोटिक, हम लोग यूकैरियोटिक है, आपको बहुत अच्छे से मालूम है, ठीक है, ठीक है। अब इन दोनों को यहीं पे छोड़ दो। उसके बाद हम बात करते हैं अपने किंगडम की। तो जी हमारा किंगडम क्या है? जगत। किंगडम क्या है? जगत। इसमें क्या आते हैं जगत में? एक तो भाई जंतु आ गए, है ना, और दूसरे क्या आ गए? पादप, ठीक है। एक हमारे जंतु हैं, दूसरे क्या है? पादप है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया किंगडम। फिर जी आता है हमारा फाइलम। हमारा फाइलम क्या है? कॉर्डेट, यानी कि हमारा क्या हुआ? संघ।
ठीक है, अब टोटल 11 से लेके 13 संघ होते हैं, लेकिन ठीक है, हम कौन से पे आते हैं? हम 11वें पे आते हैं, हम इलेवेंथ पे आते हैं। ओके, अब यहाँ मतलब 8 से ज्यादा होते हैं बेसिकली, और हम किस पे आते हैं? हम इलेवेंथ संघ पर आते हैं। ठीक है, हम क्या होते हैं? कॉर्डेट्स होते हैं। ठीक है, कॉर्डेट्स किसमें आते हैं? प्राइमेट्स में। प्राइमेट्स मतलब जिनमें मेरु मेरु रज्जु होती है। ठीक है, ओके, then हम बात करते हैं चलो क्लास की। क्लास क्या है हमारी? मैमेलियन। मैमेलियन मतलब स्तनधारी, है ना। ठीक है, फिर हमारे आते हैं ऑर्डर यानी कि प्राइमेट। ठीक है, हमारा ऑर्डर क्या है? प्राइमेट है। ठीक, उसके बाद फैमिली हमारी क्या है? होमिनिड है। जीनस क्या है हमारा? होमो है। और स्पीशीज क्या है? सेपियंस। तो ये हम होमोसेपियंस जो हम इंसान हैं, ये हमारे बारे में है सब। ठीक है, यहां तक कोई डाउट? और डाउट है तो क्या करना है आपको? Doubtnut करना है, है ना। ठीक है, क्योंकि यहीं से तो होगा, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। अपने सीट बेल्ट को कस के बांध रखा है ना, हिलना नहीं है यहां वहां से, इस चैप्टर को कंप्लीट करना है हमें। ओके, चलो आओ आगे बढ़ते हैं। तो चलो हम एग्जाम्पल लेते हैं अब। हम्म एग्जाम्पल लेते हैं हम ब्राउन बियर का, भूरा भालू। हम्म ओके, तो यहाँ रेड कलर लेते हैं हम, रेड कलर से ज्यादा समझ में आएगा। तो ये क्या है हमारा टेक्सोनॉमिक ग्रुप है, ये नंबर ऑफ स्पीशीज है, और ये क्या है हमारा एग्जाम्पल है। तो भाई डोमेन हमारा क्या है, हम जानते हैं हम यूकैरियोटिक है, और यूकैरियोटिक कितने नंबर्स में मौजूद है? 4 से 10 मिलियन में। कौन कौन है उसमें? उसमें भाई पेड़ पौधे भी हैं और जानवर भी हैं। ठीक है, उसके बाद हमारा आता है किंगडम एनिमेलिया। अब भाई ये जो हमारे पास यूकैरियोट्स थे, इनमें से हमने जो एनिमेलिया थे उनको अलग कर दिया। समझिएगा यहाँ पर कि मैं क्या कहना चाह रही हूं, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं हिलना है, यहां ध्यान देना है। चलो कॉन्सेंट्रेट करो। ओके, तो इन यूकैरियोट्स में से हमने क्या किया भाई, हमने एनिमेलिया को अलग कर दिया। ठीक है, ओके, तो हमारे पास कितने एनिमेलिया आए? लगभग 2 मिलियन। ओके, इनमें कौन कौन थे? सारे स्तनधारी थे। ठीक है, एनिमेलिया इनमें, सॉरी स्तनधारी नहीं थे, ठीक है, एनिमेलिया थे ये सारे जिनमें मेरु रज्जु होती है। ठीक है, ओके, फिर कॉडेटा, कॉडेटा में मेरुरज्जु आएगी, ठीक है। एनिमेलिया में जितने भी एनिमल्स थे वो आए, ओके। फिर इन एनिमल्स में से हमने कॉर्डेटा को अलग किया जिनमें मेरुरज्जु होती है, ठीक है, जिनमें नोटोकॉर्ड होती है, ओके। ये कितने थे? लगभग पचास हजार स्पीशीज थी इनकी। तो भाई इनमें ये सब आ गए, ठीक है। अब इनमें से भी जो मैमेलियन थे, जो स्तनधारी थे, हम्म, उन्हें हमने अलग कर दिया, ठीक है। ये कितने हैं? पांच हजार है कुल। आप देख रहे हो कि हमने यूकैरियोट्स में से एनिमेलिया को अलग किया पहले, एनिमेलिया से कॉर्डेटा को अलग किया, मतलब जिनमें बैकबोन होती है। इनमें से फिर क्या किया हमने? मैमेलिया को, जिनमें जो स्तनधारी होते हैं। फिर अब इन मैमेलिया से हम कार्निवोरा को अलग करेंगे। कार्निवोर्स क्या होते हैं? जो मांसाहारी होते हैं, मांस खाते हैं, ठीक है। तो ये लगभग दो सौ सत्तर रह गए सिर्फ। कौन कौन है देखो, उसमें शेर है, पांडा है, पोलर बियर है जो व्हाइट बियर होता है, और ये हमारा ब्राउन बियर है, ठीक है। अब ये जो कार्निवोर्स हैं इनमें से हमने अर्सीडीए जो है फैमिली में जो आते हैं उन्हें क्लासिफाइड कर लिया, जो एक से दिखने वाले थे, ठीक है। तो पांडा हो गया, व्हाइट बियर हो गया और ब्राउन बियर हो गया। अब इसके बाद भी जिनका जीनस सेम था, ठीक है, यानी कि जो बियर थे एक्चुअली में कौन थे? व्हाइट और ब्राउन थे, वो अलग हो गए। अब हमारा मेन मुद्दा क्या था भाई, वो बताओ पहले। तो हमारा मेन मुद्दा था कि हमें तो ब्राउन बियर को चाहिए ना, उसको अलग करना था। तो भाई यहाँ पे हमने जो व्हाइट बियर है ना उसको भी बाय बाय बोल दिया कि तुम भी हमारी लिस्ट में नहीं हो, क्योंकि हमें तो ब्राउन बियर चाहिए ना। तो लास्ट में ब्राउन बियर आ गया, ओके। <coughs> चलिए ठीक है, ये एग्जाम्पल सबको समझ में आया, आगे बढ़ते हैं चलिए। ओके, तो हमारे पास ये एक और आता है एग्जाम्पल, ठीक है। यहाँ पर हम किसकी बात करेंगे? यहाँ पर हम बात करेंगे एनिमेलिया की, ठीक है, यहाँ पर भी। ओके, तो जाति क्या है? यहाँ पर सबसे पहले हम जाति से शुरू करेंगे, ठीक है। Panthera leo, Panthera leo, okay, Panthera leo. और दूसरा क्या है हमारे पास? हम शेर में, मतलब लियो में और टाइगर में हम क्या करेंगे, लायन में और टाइगर में यहाँ पर हम इसकी कॉन्फ़िगरेशन कर रहे हैं, ठीक है। ओके, तो पैंथेरा लियो और पैंथेरा, पैंथेरा टिग्रिस, ठीक है, पैंथरा लियो और पैंथरा टिग्रिस, यानी कि ये क्या है हमारा शेर और ये क्या है चीता। ठीक है, ओके, ये क्या है हमारी स्पीशीज है, पैंथरा लियो और पैंथरा टिग्रिस। ठीक है, फिर हम बात करते हैं जीनस की। तो भाई जीनस, जीनस क्या हुआ? पैंथरा। पैंथरा यहाँ पे क्या हुआ? वंश। वंश क्या है हमारा? पैंथरा। ठीक है, पैंथरा लियो का, पैंथरा लियो। ठीक है, और पैंथरा टिग्रिस का भी यही है, पैंथरा टिग्रिस। ओके, ठीक है, बिल्ली का क्या होगा? अगर हम बिल्ली की बात करते हैं तो, तो जी बिल्ली का आ गया फेली फेलिस, इसका वंश हो गया बिल्ली का। ठीक है, अब वंश के बाद क्या आता है हमारा? वंश के बाद आया हमारा कुल। ठीक है, कुल। अब कुल में क्या है? हाँ, कुल में फैली, बिल्ली का जो है क्या है? फेलिडी वुल। ओके, फेलिडी कुल, फेलिडी कुल। ठीक है, ये किसका है? बिल्ली का। ठीक है, बिल्ली, शेर, चीता। ओके, और अगर हम कुत्ते की बात करते हैं तो कुत्ते का क्या होगा? कैनिडी। ठीक है, कुत्ते का क्या है? कैनिडी। और बिल्ली, शेर, चीता, ये सब क्या है? कैट फैमिली में आते हैं, तो इनका क्या है? फेलिडिकुल। ठीक है, ओके, इसके बाद हमारा गण आता है, तो भाई गण, ठीक है, ये क्या है? प्राइमेट गण। ठीक है, इसमें कौन आते हैं? बंदर आ गए आपके। ठीक है, बंदर आ गए, गोरिल्ला आ गया, ओके ओके, फिर दूसरा क्या हो गया हमारा? कार्निवोर्स। दूसरा क्या हमारा? कार्निवोरा। कार्निवोरा में कौन कौन आ गए बताइए जी? कार्निवोर्स में आए हैं हमारे बाघ, चीता, शेर, है ना, बिल्ली, ये सब किसमें है? कार्निवोर्स में। अब हमारे पास क्या आता है भाई? अब हमारे पास आया वर्ग, ठीक है। तो वर्ग क्या है? वर्ग है मैमेलिया, ठीक है, ये सब मैमल्स है, मैमेलिया, ठीक। फिर हमारा आया संघ, तो संघ क्या है हमारा? कॉर्डेटा, कॉर्डेटा, ठीक है, कॉर्डेटा और नॉन कॉर्डेटा, ठीक है, ओके। फिर लास्ट में आता है हमारा जगत। जगत क्या है? एनिमेलिया, करेक्ट। बहुत मेहनत लग गई इसको लिखने में, अब मेहनत से समझ भी लो। चलो मैं एक बार फिर से समझा देती हूँ, ठीक है। स्पेशीज क्या है देखो हमारे पास, पैंथेरा लियो और पैंथेरा टिग्रिस। लियो मतलब शेर, टिग्रिस मतलब टाइगर। तो हम यहाँ पर शेर और टाइगर के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, ओके। अगर हम वंश की बात करते हैं तो पैंथेरा इन दोनों का ही क्या है? वंश है, ठीक है, यानी कि जीनस है। और फेलिस किसका है? बिल्ली का है। बिल्ली क्या? बिल्ली, शेर, चीता, ये किसमें आते हैं? ये सब कैट फैमिली में आते हैं, ठीक है। फिर अगर हम फैमिली की बात करें तो फ्लेडिकुल जो है वो बिल्ली, शेर, चीता की क्या है? फैमिली है। कुत्ते की क्या है? कैनेडी, ओके। फिर अगर गण की बात करें तो प्राइमेट गण क्या है, किसका है? बंदर और गोरिल्ला। और कार्निवोरा कौन है? बाघ और चीता, ठीक है। हमारा वर्ग क्या है इनका? मैमेलिया है। संघ क्या है? कॉर्डेटा और नॉन कॉर्डेटा दोनों हैं। और जगत क्या है जी? एनिमेलिया, ठीक है। चलिए ये अच्छे से समझ लेना आप सब, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि टाइगर और जो ये पैंथरा है, लियो और टिग्रिस दोनों, इनका बहुत इजीली आ जाता है, और जो बिल्ली है इसका भी आ जाता है, इसलिए याद रखिए कि बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए। ओके, काफी सारे यहाँ पे डायग्राम्स है, आप भी सोच रहे होंगे मैम कहाँ कहाँ से लेकर आई है इनको, है ना। लेकिन अभी हमने कैट फैमिली की बात करी थी करी थी तो ये सब कैट फैमिली में आते हैं भैया। ये क्या है? हमारी कैट है, ये लायन है और ये टाइगर। टाइगर थोड़ा छोटा रह गया ना इनके मुकाबले में, कोई बात नहीं, खा पी के ये भी बड़ा हो जाएगा, इसको भी पोषण की जरूरत है। चलो आगे बढ़ते हैं, हाँ ठीक है। Cats binomial nomenclature is Felis catus, ठीक है।
ओके, देखो यहाँ पर क्या है, हम इन तीनों में क्या कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं। हम्म, इन तीनों का किंगडम क्या है, देखो एनिमेलिया, एनिमेलिया और एनिमेलिया, तीनों का किंगडम है ना। तीनों का फाइलम क्या है, कॉर्डेटा, कॉर्डेटा और देखो कॉर्डेटा है ना। तीनों क्या है क्लास में, मैमेलिया, मैमेलिया और मैमेलिया, ठीक है। तीनों का ऑर्डर क्या है, कार्निवोरा, कार्निवोरा, कार्निवोरा। अब आप देखो कि कितने सिमिलर ये कहां तक होते हैं और कहां पे अलग होते हैं, ठीक है। ओके, फिर फैमिली क्या है, फ्लैडी, फ्लैडिएई, ठीक है, और इसकी भी फ्लिडिएई, फ्लिडी, फ्लिडी और फ्लिडी, ठीक है। अब इसका जीनस क्या है, फेलिस है इसका जीनस, ठीक है। इसका जीनस क्या है, पेंथरा है, और इसका जीनस क्या है, पेंथरा। कैट फैमिली में होने के बाद भी आप सोचो कि कैट इनके जीनस से अलग हो गई, ठीक है। ये जो लायन है और ये जो टाइगर है, ये दोनों सेम किसके हैं, जीनस के हैं, ठीक है। और इसकी स्पीशीज क्या है, कैटस, इसकी है लियो, और इसकी क्या है, पैंथरा पार्डस, ठीक है। और स्पीशीज में आके ये जो लायन है और ये जो टाइगर है, ये दोनों भी अलग हो गए, ठीक है। अभी आपको समझ में आ रहा है, एक ही फैमिली में होने के बाद भी इनमें कितना डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़े, चलो अभी बात करते हैं, ये एक डायग्राम आपकी एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ठीक है। ये क्या है, देखो वर्ग की संवर्ग सहित कुछ जीव। अभी हमने होमोसेपियंस के बारे में पढ़ा था, जो हम मानव है, हम होमोसेपियंस होते हैं, हमारा वंश होमो है, हमारा कुल होमिनिडी है, हम प्राइमेट है गण में, ठीक है। हमारा वर्ग मैमेलिया है और संघ क्या है हमारा, कॉर्डेटा है, ठीक। फिर है घरेलू मक्खी, तो भाई मास्का डोमेस्टिका, ठीक है, इसका जैविक नाम है। मास्का क्या है, इसका वंश है। कुल क्या है, म्यूसिडी। गण क्या है, डिप्टेरा। वर्ग क्या है, इंसेक्टा, मतलब ये इंसेक्ट है, ठीक है। और इसका संघ क्या है, ऑर्थ्रोपोडा, ठीक है। ऑर्थ्रोपोडा एनिमल्स की सबसे बड़ी क्लास होती है, ठीक है। क्लास ऐसी वाली क्लास मत समझना, मतलब जिसमें बहुत नंबर्स में जो ज्यादा होते हैं ना, वह उस वाली क्लास की बात कर रही हूँ, इस वाली क्लास की बात नहीं कर रही हूँ जो यहाँ पे हमने क्लास पढ़ी है अभी, ठीक है। चलो फिर आम, आम का हमने पढ़ा था ना, मैंजीफेरा इंडिका, मैंजीफेरा इसका वंश है, एनाकार्डिएसी इसकी कुल है, सेपेंडेल्स इसका गण है, डाइकोटिलेडोनी इसका वर्ग है, और एंजियोस्पर्मी ये संघ है, ठीक है, भाग है। फिर आता है गेहूं, ठीक है, ट्रिटिकम एस्टिवम इसका जैविक नाम हो गया, ट्रिटिकम इसका वंश है, पोएसी इसका कुल है, पोएलस इसका गण है, मोनोकोटिलिडोनी इसका वर्ग है और एंजियोस्पर्मी इसका भाग है, ठीक है। तो ये वाली जो है टेबल आपकी एनसीईआरटी में मौजूद है, आप इसको बहुत आसानी से देख सकते हो, ठीक है। ओके, वर्ग की सहायता साधन यानी कि टेक्सोनॉमिकल एड्स, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है कि जीवों की पहचान के लिए एक गहन, गहन मतलब गहरा, डीप, ठीक है, डीप तथा आधुनिक उपकरणों, आधुनिक क्या होता है मतलब एडवांस टेक्निक, ठीक है, एडवांस टेक्निक, आधुनिक उपकरणों से संबंधित प्रयोगशाला, ऐसी प्रयोगशाला जहां पर क्या है, आधुनिक क्या है, उपकरण मौजूद है, एडवांस टेक्निक्स मौजूद है, ऐसी लेबोरेटरी, ठीक है, तथा प्रयोगशाला के बाहर के पर्यावरण के अध्ययन की आवश्यकता होती है। मतलब कि जीवों की पहचान के लिए हम क्या कर रहे हैं कि जो एडवांस टेक्निक्स है उनका यूज हम लेबोरेटरी में भी कर रहे हैं और लेबोरेटरी से बाहर जहां हमें ये जीव जंतु पेड़ पौधे मिल रहे हैं वहां भी कर रहे हैं, ठीक है। पौधों तथा प्राणियों के अतिरिक्त नमूने एकत्र करने आवश्यक होते हैं। अतिरिक्त मतलब एक्स्ट्रा, कि भाई अगर यहाँ पे मेरे पास दस पेड़ पौधों के नमूने हैं तो मैं जरूरी नहीं है कि मैं सिर्फ एक ही उठा के लेके जाऊं, मैं दो या तीन उठाऊंगी उठाऊंगी। क्यों कि भाई अगर ले जाने में एक चीज खराब हो गई फिर दोबारा थोड़ी आएंगे यहाँ पे, हो सकता है मैं तीन लेके जाऊं, तीन जो है सैंपल्स, नमूने मतलब सैंपल, कि भाई मैं तीन सैंपल लेके जाऊं, उनमें से जो है दो खराब हो जाए पर एक तो बचेगा, मेरी अगली बार आने की मेहनत बच जाएगी, है ना। ओके, ये वर्गिकी अध्ययन के मुख्य स्रोत हैं, ठीक है। जो वर्गिकी सहायता साधन होते हैं ये क्या होते हैं, मुख्य स्रोत होते हैं। हम्म, ये अध्ययन के मौलिक तथा वर्गीकरण विज्ञान के प्रशिक्षण के लिए आवश्यक हैं, ठीक है। ये किस लिए, जो हम मॉरल होता है, मौलिक मतलब मॉरल, जो हम मुंह से बोलते हैं, ठीक है। वर्गीकरण मतलब क्लासिफिकेशन, मतलब जो ओरल क्लासिफिकेशन करते हैं हम, हम्म, उसके लिए क्या है, ये प्रशिक्षण के लिए आवश्यक है, ठीक है। ओके, इनका उपयोग जीवों का वर्गीकरण में किया जाता है। ये जो होते हैं एड्स, ठीक है, एड्स क्या है, ये वाला एड्स, ये क्या है, इसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो ये जो है साधन, एड्स मतलब साधन, ठीक है, इनका उपयोग जीवों का वर्गीकरण में किया जाता है कि अच्छा, या इससे, इस साधन से हमें ये पता चल रहा है कि ये वाली फैमिली कौन सी है, ये ब्रेसिका फैमिली है, मतलब जिसमें सरसों वगैरह आती है। अच्छा, इस वाले सोर्स से हमें पता चल रहा है ये कैट फैमिली है। कैट फैमिली में कौन कौन आते हैं? शेर, चीता, बिल्ली, है ना, ऐसे। ठीक है, कुछ मामलों में नमूने को भविष्य में अध्ययन के लिए परिरक्षित कर लेते हैं। अब कुछ ऐसे केस हो जाते हैं कि भाई अभी नहीं समझ में आ रहा है, हो सकता है कि इन फ्यूचर इसका यूज हो जाए, हम्म, तो उनको क्या करते हैं, परिरक्षित मतलब उनको प्रिजर्व कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं कि भाई इनको सेव करके रख लेते हैं ताकि आगे इन फ्यूचर कभी काम आ जाइए हमारे। ठीक है, ओके, चलो एक बार समझते हैं हम कि वर्ग की सहायता साधन एक्चुअली में क्या होते हैं। ठीक है, तो ये दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, होते हैं। ठीक है, एक होता है सजीव और दूसरा होता है मृत। सजीव में कौन आते हैं देख लेते हैं, चलिए। एक क्या हुआ सजीव, ठीक है, और दूसरा क्या हुआ मृत। ठीक है, सजीव और मृत। सजीव मतलब जो जिंदा है, ऐसे साधन जो जिंदा है, ठीक है, उनके जिंदा रहते हुए हम उनसे वर्गीकरण में मदद लेते हैं। और मृत मतलब ऐसे साधन जो मृत हैं, जो डेड हैं, ठीक है, उनके मरने के बाद उनको हम परिरक्षित करते हैं, मतलब प्रिजर्व करते हैं, और फिर इन फ्यूचर की हेल्प के, हेल्प के लिए उनको हम रखते हैं। ठीक है, ओके, तो सजीव में पहला कौन आता है? तो सजीव में सबसे पहले हम बात करते हैं वनस्पति। वनस्पति क्या है? उद्यान। ठीक है, वनस्पति उद्यान। और दूसरा क्या है? पहला हो गया वनस्पति उद्यान, दूसरा जंतु, जंतु उद्यान। हम्म, ठीक है, ये दो हमारे सजीव में आते हैं। और मृत में कौन से आते हैं? हर्बेरियम, हर्बेरियम, और दूसरा क्या है? संग्रहालय, ठीक है, पहला क्या है इधर सजीव में? वनस्पति उद्यान और दूसरा जंतु उद्यान। उधर क्या है? हर्बेरियम और संग्रहालय। ठीक है, चलो ठीक है, अभी सजीव के बारे में बात करते हैं हम। सजीव में क्या देखते हैं कि सजीव में सबसे पहले क्या आएगा हमारे पास? सजीव में सबसे पहला हमारा है क्यू। ठीक है, क्यू गार्डन। ठीक है, क्यू गार्डन ये कहाँ है? इंग्लैंड में है। वनस्पति उद्यान क्या होता है याद है आपको? Botanical garden. हम्म, पहला आ गया क्यू गार्डन जो इंग्लैंड में है। दूसरा क्या आएगा? दूसरा है हमारे पास इंडियन, इसको थोड़ा सा ना क्लियर करके लिख देते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो। हम्म, चलो पहले हमने बात करी, पहला क्या है हमारे पास? क्यू गार्डन। क्यू गार्डन जो कहाँ बताया मैंने? इंग्लैंड में, राइट। दूसरा क्या है हमारे पास? नेशनल, सॉरी इंडियन, चलो यही लिख लेते हैं पहले। दूसरा है national botanical research institute, institute, ठीक है। ये कहां पर है? ये लखनऊ में है, लखनऊ। हम्म, कहाँ है ये? लखनऊ में है। और तीसरा कहाँ है हमारे पास भाई? तीसरा है Indian botanical garden, botanical garden, ये कहां पर है? हावड़ा, हावड़ा इंडिया में है, ठीक है, इंडिया। और जो ये लखनऊ भी कहाँ है अपना? इंडिया में है। तो ये तीनों क्या है? ये बोटानिकल गार्डन है, ठीक है, वनस्पति उद्यान, ठीक है। ये इंडियन बोटानिकल गार्डन जो हावड़ा इंडिया में है, क्यू गार्डन जो इंग्लैंड में है, और नेशनल बोटानिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो लखनऊ में है, यानी कि अपने भारत में ही है, ठीक है। फिर आता है जंतु उद्यान यानी कि जूलॉजिकल पार्क। हम्म, तो जूलॉजिकल पार्क भी बहुत सारे फेमस हैं, जैसे राजाजी नेशनल पार्क हो गया है, ठीक है, कॉर्बेट लिंक पार्क है, हाँ कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है, ठीक है, और भी ऐसे बहुत सारे, काजीरंगा नेशनल पार्क है। ये सब क्या है? ये सब जंतु उद्यान है, ठीक है, जहां पर जंतुओं को रखा जाता है, ठीक है, ओके। चलिए, ये सब क्या थे? सजीव थे, जो जिंदा थे। ये जिंदा होके क्या करते हैं, हमारे इन फ्यूचर के लिए हेल्प करते हैं, ठीक है। अभी ये जो वनस्पति उद्यान है, इसमें क्या होता है कि जो वनस्पति उद्यान होते हैं, इनमें जो पेड़ पौधे होते हैं ना, कोई पेड़ लगा होता है, अगर आप कभी गए होगे तो देखा होगा कि उनमें ना बड़े बड़े से इतने वो लगे हुए होते हैं, है ना, एक चिट लगे होते हैं, टैग लगे होते हैं कि ये पेड़ ये है, इसका कॉमन नेम ये है, साइंटिफिक नेम ये है, और ऐसे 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 ऐसे। देखा है कभी? देखना, कभी नोटिस करना, जब आप जाओगे ना तो देखना। हम्म, ठीक है। ऐसे ही जो जंतु उद्यान होते हैं वहां क्या होता है, अगर हम जूलॉजिकल ये जो जू जाते हैं हम, जू में क्या होता है कि अगर एक शेर है, ठीक है, आगे जिराफ है, ठीक है, आगे बंदर है, अगर बंदर पिंजरे में भी होता है ना तो बाहर लगा होता है कि अच्छा ये मंकी है, इसका कॉमन नेम ये है, साइंटिफिक ये है, और ऐसे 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 लिखा होता है। शेर के पिंजरे के बाहर भी लिखा होता है। नोटिस करा है? इस बार जाओगे ना तो नोटिस करना, ठीक है, ये होमवर्क है। चलो अब बात करते हैं हम हर्बेरियम की। हम्म, कि भाई हर्बेरियम क्या है। तो हर्बेरियम क्या होता है, जब आप आम, जब आप जो है हर्बेरियम, आपकी मैम आपको होमवर्क वगैरह देंगी प्रैक्टिकल वगैरह के लिए, तो क्या होता है कि आपको कहें, कहा जाएगा कि, कि हर्बेरियम शीट जो होती है वो उन्हें खरीदो फाइल को, और अपनी पसंद के कोई से भी ऐसे पाँच दस जो हैं फूल हो गए, पत्ते हो गए, पेड़ हो गए, उनको क्या करो, सुखा के उन्हें इस तरीके की शीट होगी हर्बेरियम की, इतनी बड़ी फाइल आती है जिसके व्हाइट पेजेस होते हैं सारे। तो वो क्या करोगे आप, आप कोई सा भी एक लीफ लोगे और इस तरीके से उस पर चिपका दोगे उसको सुखाकर, है ना, और यहाँ साइड में क्या लिखोगे, उसकी सारी जानकारी लिखोगे यहाँ पर, ठीक है। ये होता है हर्बेरियम, जहाँ पे जो वनस्पति चीजें होती हैं, हम्म, बोटानिकल चीजें, फूल पत्ती पेड़ पौधे, उसके बारे में हो गया। हम्म, ये सब क्या होती है, डेड होती है, क्योंकि हम उन्हें सुखा के करते हैं ना, इसीलिए। फिर क्या होता है, संग्रहालय आता है हमारा। संग्रहालय क्या होता है, म्यूजियम होता है, हम्म, जहाँ पे क्या होता है कि जो डेड चीजें होती हैं उनको क्या करते हैं हम, प्रिजर्व करते हैं। देखा है कभी डायनासोर वगैरह की हड्डियां ऐसे लगी हुई होती है, कंकाल, हाँ, या आपने अपनी बायोलॉजी लैब में देखा होगा कि साइड में एक कंकाल लटका हुआ है, हम्म, और जो स्पेसिमेंट्स होते हैं जो दे, देते हैं कि हाँ ये दस स्पेसिमेंट्स है, इनको क्या करना है, स्पॉटिंग करनी है आपको कि पता लगाओ कि अच्छा इतनी बड़ी कांच की शीशी है, उसके अंदर कुछ रखा है कि अच्छा बताओ ये कौन सा जीव है, इसका जो है साइंटिफिक नेम क्या है। तो आप क्या कहोगे कि अच्छा ये तो मेंढक है यार, देखने से ही पता चल रहा है, इसका नाम क्या है, फ्रॉग है कॉमन नेम, साइंटिफिक नेम क्या है, राना टिग्रीना, ठीक है। इस तरीके से आप उसको वहां लिख दोगे। ओके, तो टोटल ये जो है सब कुछ है, ये क्या है, हमारा वर्ग की सहायता साधन है, ठीक है। ऐसे साधन जो वर्गीकरण में क्या कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, सहायता कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़े, ओके ओके, तो हमारे पास आता है हर्बेरियम। हम्म, अभी हमने हर्बेरियम के बारे में बात करी कि हर्बेरियम क्या होता है, ये पादपों के लिए होता है, पेड़ पौधों के लिए होता है कि उनको तोड़ के सुखा कर ड्राई करके पेज पे चिपका दो और उनको प्रिजर्व कर दो, रख दो। हम्म ओके, तो हर्बेरियम के लिए क्या बोलेंगे, ये वनस्पति के लिए होता है। ये किसके लिए होता है, वनस्पति के लिए होता है। हम्म ज्यादा ऊपर हो जाएगा ना ये, ये किसके लिए होता है, वनस्पति के लिए होता है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं, वनस्पति, ठीक है। यहां पर हम क्या करते हैं, चलो हम एग्जाम्पल लेते हैं एक पेड़ का, कि ये एक पेड़ है, चलो सपोज करो, ठीक है, ये एक पेड़ लिया हमने, ठीक, ये इसकी लीव्स है, ठीक है, दिख रहा है आप सबको? हम्म ये लीव्स है, हमने इसकी एक लीफ क्या कर ली, तोड़ ली हमने। हम्म तोड़ के ये लो जी, इसकी एक लीफ ये आ गई, ठीक है। लो थोड़ा सा डिजाइन कर देते हैं ताकि लगे कि ये पत्ती है, ठीक है। इस तरीके से ये आ गई। अब इस पत्ती को क्या करना है, हमें सुखाना है, ठीक है, सुखाना है, ठीक है। सुखाने से क्या हो जाता है, ये ड्राई हो जाती है, है ना। अब जब ये ड्राई हो जाएगी तो ये कौन सी अवस्था में होगी, मृत अवस्था में होगी ये। हम्म कौन सी अवस्था में होगी, मृत, मृत अवस्था, ठीक है, ये मृत अवस्था में है। अब क्या करना है, इसको आप एक हर्बेरियम शीट लोगे इस तरीके से, ठीक है, और ये जो सूखी हुई पत्ती है इसको इस तरीके से चिपका दोगे यहाँ पे, ठीक है, चिपका दिया अब आपने। उसके बाद क्या करोगे आप, रुको एक मिनट, आ, यहाँ से इस तरीके से चिपका दोगे, ठीक है, इस पत्ती को। और फिर क्या करोगे आप, जब ऐसे चिपका दोगे आप इसको, तो उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से एक कॉलम बनाओगे, ठीक है, इतना कॉलम बनाओगे, ऐसा नहीं कि पूरा बना दोगे, नहीं, इतना कॉलम बनाओगे, ठीक है। इस कॉलम में सबसे पहले क्या लिखोगे, वो सबसे ऊपर आएगी डेट, ठीक है, कि कौन सी तारीख को आप इसे यहाँ पे चिपका रहे हो, ठीक है। फिर दूसरा क्या आएगी कि भैया इसका कॉमन नाम क्या है, कॉमन नेम, जैसे चिंटू, मिंकू, पिंकू, पिंकी, चिंकी, ये सब होता है ना कॉमन नेम आपका आपके घर में। ऐसे ही हर एक पेड़ का भी, हर एक फूल का भी क्या होता है, कॉमन नेम होता है, है ना, ठीक है। उसके बाद क्या लिखोगे आप, साइंटिफिक नेम, साइंटिफिक नेम, ठीक है। फिर क्या लिखोगे उसका, क्लासिफिकेशन लिखोगे, क्लासिफिकेशन, ठीक है ना। क्लासिफिकेशन में क्या क्या आता है आपका, जाति आ जाएगी, वंश आ जाएगा, कुल आ जाएगा, संघ आ जाएगा, या फिर जो है भाग, पादपों में क्या होता है, भाग होता है, है ना, संघ नहीं होता। हम्म, तो इस तरीके से ये सातों के सातों जो भी आएंगे, ठीक है, इकाइयां, वो आप यहाँ पे लिख दोगे। ऐसे नहीं लिखना जैसे मैंने लिखा है यहाँ पे, मैंने आपको बताने के लिए लिखा है, ठीक है। आपको ये जो पोर्शन है सिर्फ इस पोर्शन के अंदर ही लिखना है, करेक्ट। बिल्कुल यहाँ तक क्लियर हुआ कि भाई हर्बेरियम क्या होता है, तो जी हर्बेरियम क्या होता है, वनस्पति के लिए होता है, ठीक है, प्लांट्स के लिए होता है, ओके। और यहाँ पर पेड़ पौधे फूलों को सुखाकर इस तरीके से चिपकाया जाता है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब हमारे पास क्या है, संग्रहालय। तो संग्रहालय क्या होता है, संग्रहालय की भी हमने क्या बात करी थी कि वहां पे जो डेड होते हैं, जो मृत होते हैं, उनको रखा जाता है, ठीक है। आपने इस तरीके से अपनी लैब में रखा हुआ देखा होगा ना, हम्म, कि कभी आप गए हो बायोलॉजी के लैब में, गए होगे तो वहां पे आपने देखा होगा कि इस तरीके से एक शीशी में क्या होता है, कोई जीव रखा होता है, हम्म, और क्या होता है कि वहां पे साइड में एक लेबल भी लगा होता है उस पे कि ये क्या है, हम्म, ठीक है। तो ये क्या है अपना फ्रॉग है, ठीक है, राना टिग्रीना, उस पर कॉमन नेम फ्रॉग होगा, साइंटिफिक नेम क्या होगा, राना टिग्रीना, और उसका क्लासिफिकेशन दे रखा होगा, ठीक है ना। किस तरीके से क्लासिफिकेशन होता है, देखिए इस तरीके से दिख रहा है ये आपको इन सब में, हाँ ठीक है ना। ये क्या अपनी स्टार फिश है, हम्म, तो इन सब के बारे में लिखा हुआ है कि भाई इसका फाइलम क्या है, इसका सब फाइलम क्या है, क्लास क्या है, ऑर्डर क्या है, ठीक है। इस तरीके से इसके बारे में भी लिखा है और उसके बारे में भी लिखा है, स्क्विला लास्ट में, ठीक है। यहां तक समझ में आया आपको? ओके, आगे बढ़ते चलो आगे देखते हैं। गिर गया। फिर ये क्या थे, ये क्या थे? ये लिक्विड के अंदर प्रिजर्व करे गए थे, है ना। इनमें क्या है, देखो एक लिक्विड है ना ये, हाँ लिक्विड है ना, देखो इसके अंदर भी लिक्विड में ये प्रिजर्व करे गए हैं, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी। हाँ, ये लिक्विड क्या होता है? फॉर्मल डिहाइड, ठीक है, फॉर्मल डिहाइड, ओके। और ये सब क्या कहलाता है? ये स्पेसिमेन कहलाते हैं, ठीक है। इन्हें क्या बोलते हैं? स्पेसिमेन बोलते हैं। तो इसको क्या किया हमने? लिक्विड में सेव किया है। लिक्विड कौन सा है? फॉर्मल्डिहाइड है, याद रख लेना। ओके ओके, चलो अब आ, गिर गया। ये क्या है? ये भी स्पेसिमेन्स हैं, ठीक है। ये भी हमारे क्या है? ये वर्ग, वर्ग की सहायता साधन है ये भी। लेकिन ये क्या है? ये बोन्स के रूप में, हड्डियों के रूप में, हड्डियों का ढांचा है, ठीक है। इनको आप पानी में प्रिजर्व नहीं कर सकते हो, है ना। पानी में प्रिजर्व कैसे करोगे बताओ इसको, एक डायनासोर को नहीं कर पाओगे ना। हम्म, तो यहाँ क्या होता है कि इसको हड्डियों के रूप में इनको सेव कर लेते हैं, इनको आगे के लिए परिरक्षित कर लेते हैं कि हाँ ठीक है, इनकी हड्डियां ऐसी है कि ये जल्दी खराब नहीं होंगी। हम्म, हमारी जो खाल होती है वो क्या होती है? जल्दी खराब हो जाती है, लेकिन जो हड्डियां होती हैं वो नहीं होती है, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर? ओके। आ, अभी देखो ये बटरफ्लाई है, ये बीटल्स है, ठीक है। कुछ इस तरीके से भी रखे जाते हैं पिन लगाकर। अगर आपकी लैब में मौजूद हो तो जाके प्लीज देखना आप, ठीक है, कि इस तरीके से पिन लगाकर इनको रखा जाता है। ओके, ठीक है, समझ में आया यहाँ तक? संग्रहालय, ठीक है, ये किसके लिए होता है? जो मृत होते हैं, मतलब जो डेड होते हैं, हाँ, जो क्या है, जिनकी डेथ हो गई होती है, जो डेड होते हैं, ये उनके लिए होता है, ठीक है। और क्या कह सकते हैं हम कि मैंने अभी क्या बताया कि किसमें सेव होते हैं? फॉर्मल्डिहाइड, ठीक है, लिक्विड होता है, द्रव्य, लिक्विड मतलब द्रव्य, ठीक है। उसमें क्या होता है, इसको प्रिजर्व करते हैं, परिरक्षित करते हैं। दूसरा कौन सा होता है? जो बोन्स के थ्रू होता है, यानी कि हड्डियों को, ठीक है, हड्डियों का ढांचा जो होता है, हम्म, जरूरी नहीं कि ढांचा हो, अकेले के लिए हड्डियां भी होती हैं जिनको सेव करा जाता है, ठीक है। दूसरा क्या होता है, इस तरीके से बोन्स का जो स्ट्रक्चर होता है, या सिंगल बोन हो गई, ठीक है, मतलब जो एक हड्डी हो गई उसको भी क्या कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ ये जो होते हैं उन पे भी क्या लगा हुआ होता है, एक स्टिकर लगा हुआ होता है इस तरीके का, हम्म, जिसके ऊपर उनका क्लासिफिकेशन लिखा होता है, क्लासिफिकेशन लिखा हुआ होता है कि उसका कॉमन नेम क्या है, साइंटिफिक नेम क्या है, ठीक है, किंगडम क्या है, फिर उसका संघ मतलब फाइलम क्या है, जीनस क्या है, स्पीशीज क्या है, सब लिखा होता है। हम्म, ओके, तो ये हमारा था संग्रहालय यानी कि म्यूजियम, ठीक है। संग्रहालय क्या, जहां पे संग्रह करके रखा जाता है, इकट्ठा करके रखा जाता है, ठीक है, अलग अलग चीजों को। हम्म, ओके। अब आता है जी हमारा वनस्पति उद्यान यानी कि बोटानिकल गार्डन। तो भाई इन विशिष्ट उद्यानों के संदर्भ में ले लीजिए, ले संदर्भ ले के लिए जीवित पौधों का संग्रहण होता है। यहाँ पर क्या होता है, वनस्पति उद्यान में जो जीवित होते हैं, हुँ? हमने कहा था ना सजीव वनस्पति उद्यान और जंतु उद्यान यहाँ पे सजीव रखे जाते हैं, है ना। तो क्या होता है यहाँ पर जीवित पौधों का संग्रहण होता है, जीवित पौधों को इकट्ठा करके रखा जाता है। हुँ? इन उद्यानों में पौधे की स्पीशीज को पहचान के लिए उगाया जाता है कि उनको हम पहचान सके, इसलिए वहां पर उगाते हैं, ठीक है ना। हर एक पौधे पर ले, लेबल लगा रहता है। मैंने क्या बताया था कि लेबल लगा देते हैं, बता देते हैं कि अच्छा ये ये पेड़ है, ये ये है, ये ये है, इनका ये क्लासिफिकेशन है, उनका वो क्लासिफिकेशन है, ठीक है। जिस पर वनस्पति या वैज्ञानिक नाम तथा उसके कुल का नाम लिखा रहता है। देखिए बता रहा है ना ये, हम्म, ठीक है। फिर हमारे कौन से जो है प्रसिद्ध जो बॉटनिकल गार्डन्स है, सबसे पहला आता है क्यू गार्डन जो इंग्लैंड में है, जिसके बारे में मैंने अभी बताया था। इंडियन बोटानिकल गार्डन हावड़ा जो भारत में है, ठीक है। फिर नेशनल बोटानिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो लखनऊ में है, ये भी भारत में है। ये तीन क्या है, सबसे ज्यादा फेमस हैं। ओके, याद कर लीजिएगा, ये आ जाता है कि फेमस गार्डन कौन से हैं, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं, चलिए। ये देखो, ये न्यूयॉर्क का बोटानिकल गार्डन है, क्यू गार्डन, जिसके बारे में अभी हमने बात करी थी ना। कितना खूबसूरत तरीके से देखो इन्होंने ये उगाया है यहाँ पर। ये स्पीशीज यहाँ पर उगाई है इन्होंने आइडेंटिफिकेशन के लिए, उनको पहचानने के लिए, ठीक है। ये देखो, ये भी वहीं का है। किस तरीके से देखो यहाँ पे उन्होंने जानवर के रूप में बनाया ना, वो जो रेंगने वाला कीड़ा होता है, है ना, ऐसे ही बनाया है देखो।
ये भी वहीं का ही है। सोचिए कितने प्यारे तरीके से बनाया हुआ है, है ना। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब आता है प्राणी उपवन अथवा चिड़ियाघर, जिसको हम क्या बोलते हैं, ज़ूलॉजिकल पार्क बोलते हैं, ठीक है। गए हो ना आप जू, देखा है वहां पे कितने सारे जानवर होते हैं, और जहां जो जानवर होता है वहां क्या होता है, चिट लगी हुई होती है, राइट, होती है ना, कि बाहर जो बैनर लगा होता है कि बंदर है, ये ये है, इसका क्लासिफिकेशन ये है, ये लॉयन है, इसका क्लासिफिकेशन ये है, क्रोकोडाइल है, ये इसका क्लासिफिकेशन है, ये गोरिल्ला है, इस तरीके से होता है ना। तो बिल्कुल वही चीजें हैं, ठीक है। चलो इसको पढ़ते हैं। इन उपवनों में अधिकांशतः वन्य आवासी जीवित प्राणी रखे जाते हैं, मतलब वन से लेकर आते हैं जीवित प्राणियों को और यहाँ पर रख देते हैं, ठीक है। हम्म। इनसे हमें वन्य जीवों की मानव की देखरेख में आहार, प्रकृति तथा व्यवहार को सीखने का अवसर प्राप्त होता है। मतलब हम जब जू जाते हैं वहां क्या देखते हैं हम, वहां पे लिखा हुआ भी होता है, बाहर जो लेबल लगा होता है ना उस पे लिखा हुआ भी होता है कि ये कहाँ से आया है, है ना। कभी नोटिस किया आपने ये चीज? इस बार जाओ तो देखना, जो लेबल लगा होगा ना उस पर लिखा होता है कि ये वाला जो जीव है वो इस जगह से आया है और ये ये खाता है, इसकी देखभाल कैसे की जाती है, बहुत जगह लिखा होता है, ठीक है। नोटिस करना आप जब जाओगे इस बार, ओके। हम्म। फिर है, जहां तक संभव है प्राणी उपवनों में विभिन्न प्राणी उपलब्ध कराए जाते हैं हम लोगों के लिए, ताकि हमारी नॉलेज बढ़े। क्या होता है कि जो ये जूलॉजिकल पार्क वाले होते हैं क्या करते हैं, तरह तरह के पशु पक्षी वहां पे लाके रखने की कोशिश करते हैं ताकि हमारी नॉलेज में आए कि अच्छा ऐसा भी जीव होता है, अच्छा ऐसा भी जीव होता है, है ना। वरना कैसे पता चलेगा हमें कि ये नया जीव कहाँ से आया, हम ये सोचेंगे, सोचेंगे ना। इसीलिए ये लोग पूरी कोशिश करते हैं कि हमको नए नए जीव देखने को मिले। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। अरे बाप रे, देखो ये जूलॉजिकल, जूलॉजिकल पार्क है, देखो इस तरीके से जीव देखने को मिलते हैं ना वहां पे। ये तो सब बेचारे अलग अलग खुले में घूम रहे हैं, इनको एक दूसरे से डर नहीं लग रहा है इसलिए, ठीक है। आप लोगों के लिए रखा है यहाँ पे इसको, ठीक है। एरोप्लेन उड़ गया, ये देखो, ये सारे भी वो कॉमन हैं, कॉमन एनिमल्स हैं, ठीक है, कॉमन जो है जीव जंतु हैं जो, अ, मुख्यतः कहाँ पाए जाते हैं, मेनली जू में आप इन्हें आराम से देख सकते हो, ठीक है, बहुत कॉमन है ये, ठीक है। कि जिराफ है, इजीली देखने मिल जाता है आपको। हम्म, बेंगलोर में एक बनेरघट्टा पार्क है, ठीक है, जहां पर बोटानिकल पार्क पहले पड़ता है और उसी से लगा हुआ क्या है, जूलॉजिकल पार्क है, दोनों एक साथ है, ठीक है। बेंगलोर में बहुत सुंदर बना हुआ है, जो लोग बेंगलोर से यहाँ जुड़े हुए होंगे उनको मालूम होगा। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अरे बाप रे, चलिए अब थोड़ा सा हम हर्बेरियम के बारे में एक्सप्लेन करके पढ़ते हैं कि एक्चुअली में हर्बेरियम का यूज क्या है। ठीक है, वनस्पति संग्रहालय में पौधों को एकत्र नमूनों को कागज की शीट पर सुखाकर दबाकर परिरक्षित करते हैं। मैंने बताया था ना आपको कि हमने एक प्लांट की कोई फ्लावर तोड़ लिया या कोई लीफ तोड़ ली और उसको क्या करते हैं, उसको सुख, सुखाने के लिए क्या करोगे आप, किसी कॉपी के बीच में रख देते हैं। जनरली हम लोग क्या करते हैं कि फूल कहीं से मिल गया तो उसे कॉपी के अंदर दबा देते हैं ना। आप लोग भी करते होगे ऐसे कि हाँ ये फूल है ना, इसको रख लेते हैं, स्पेशल है। <laughs> हाँ तो ठीक है, वहां पे स्पेशल किसके लिए होता है, ये साइंटिस्ट के लिए होता है। हम्म तो वो लोग क्या करते हैं, जो नमूने होते हैं मतलब सैंपल जो होते हैं, कागज की शीट पर सुखा देते हैं। ठीक है, जनरली अगर आप बनाओ ना तो ध्यान रखना कि न्यूज़पेपर के अंदर सुखाना उसको, ताकि आपकी जो बुक है या कॉपी है खराब ना हो। न्यूज़पेपर के अंदर ना बहुत अच्छे से क्या होते हैं, ये सूख जाते हैं और उसका जो लेवल होता है ना वो भी खराब नहीं होता। ठीक है, जब आप लोग बनाओगे ना हर्बेरियम शीट तो ऐसे ही करना, अखबार के अंदर दबाना उसको। ठीक है, ओके चलो, ये नमूने सूचना सहित भविष्य में अध्ययन के लिए वनस्पति संग्रहालय में सुरक्षित हो जाते हैं। मैंने क्या बोला था कि इन फ्यूचर के लिए इनको संभाल के रखते हैं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी स्पेशीज है जो धीरे धीरे नष्ट होने लगी है। ठीक है, छुई मुई के पौधा है, कहाँ देखने मिलता है आजकल, मिलता है देखने? मुझे तो याद भी नहीं कि मैंने लास्ट टाइम छुई मुई का पौधा कहाँ देखा था। ठीक है, तो ऐसे ही और भी बहुत सारे फूल हैं, पेड़ पौधे की पत्ते हैं, पेड़ पौधे हैं जो धीरे धीरे खत्म हो रहे हैं। तो वो आगे आने वाली जनरेशन को पता होना चाहिए कि अच्छा ये मिमोसा यानी कि छुई मुई का पौधा ऐसा था कि इसको हम टच मी not बोलते थे कि छूते ही ये क्या करता था, बंद हो जाता था, है ना। तो इसीलिए इस लेवल पर पौधों को एकत्र करने की तिथि यानी कि डेट लिखी होती थी, स्थान की कहाँ से लाए हैं, अभी बताया था ना मैंने। और इन पौधों का पौधों का इंग्लिश में नाम लिखा होता है, स्थानीय नाम क्या है उनका, मतलब कॉमन नेम क्या है, और वैज्ञानिक नाम, कुल एकत्र करने वाले का नाम, मतलब कि कौन लेकर आया है उसको, ये भी लिखा होता है वहां पे। ठीक है, हर्बेरियम वर्ग की अध्ययन के लिए तत्काल संदर्भ तंत्र उपलब्ध कराता है, मतलब इमीडिएटली कहीं जाने की जरूरत नहीं है, हर्बेरियम जो है आप उठाओ फिर वहां जाओ, सब देख लो, हम्म इमीडिएटली। ठीक है, ओके चलो आगे बढ़ते हैं। अरे बाप रे, ये देखिए इस तरीके से सुखाया जाता है। ठीक है, इस तरीके से सुखाएंगे इसको हम और ऐसे चिपका देते हैं इस तरीके से। देखो ये लेवल ये बनाए हुए, ये चिपकाए हुए हैं ना, हम्म इधर लगा हुआ है, इधर देखो, जरूरी नहीं है कि हम इसे ऊपर ही बनाएं, हम यहाँ साइड में भी लगा सकते हैं। हम्म और ये बनी हुई ना वाकई में बहुत खूबसूरत भी लगती है। अगर आप उन्हें बहुत नीट एंड क्लीन, बहुत प्यार से, बहुत अच्छे से बनाओगे ना, बहुत खूबसूरत बनती है ये। ठीक है, ये देखो इस तरीके से एक फ्लावर है, ये हर्बेरियम स्पेसिमेन है, ठीक है। इस तरीके से एक शीट यहाँ पे बनाओगे ऐसे, ठीक है, डेट आ जाएगी, नंबर मतलब नंबर वन कि हाँ ये नंबर वन है, सबसे पहला इकट्ठा किया मैंने। फिर आप डेट ऑफ कलेक्शन कि किस दिन आपने कलेक्ट किया इसको, फिर नेम ऑफ द प्लांट लिखोगे, इसकी family, habitat, location, etcetera etcetera, ठीक है, इस तरीके से लिखोगे आप। ओके, चलो अब आते हैं संग्रहालय यानी कि म्यूजियम की बात करते हैं, ठीक है। तो भैया वनस्पतिक संग्रहालय प्रायः शैक्षिक स्थानों जैसे विद्यालय तथा कॉलेजों में स्थापित किए जाते हैं। मैंने आपको क्या बताया था कि जो स्पेसिमेंट्स हैं, ठीक है, जिनको हमने लिक्विड में प्रिजर्व किया था, है ना, फॉर्मल्डिहाइड में, तो वो कहाँ आते हैं? शैक्षिक स्थान मतलब अपने कॉलेजेस में भी होते हैं ये, ठीक है, और ये अपने स्कूल्स में भी होते हैं। जो लैब होंगी आपकी मिल जाएंगी बहुत आसानी से, आप अपनी बायोलॉजी लैब में जाइए, वहां जाके उसको देखिए, ठीक है। नमूने परिरक्षित घोल में डालकर जारों में रखे जाते हैं। मैंने दिखाया था ना आपको कि किस तरीके से एक मेंढक को, स्टार फिश को एक पानी के घोल में रखा गया है, है ना, वही। अब जो कीट होते हैं, इंसेक्ट होते हैं, जैसे मैंने बटरफ्लाई का और बीटल का बताया था आपको, है ना, उनको मारने के बाद कीटों को डब्बों में पिन लगाकर, बताया था ना मैंने कि कुछ को हम पिन लगा के रख देते हैं, जैसे बीटल हो गए, कॉकरोच हो गए, बटरफ्लाई है, लेडी बग है, इनको हम पिन लगा कर रखते हैं। बड़े प्राणी जैसे पक्षी, स्तनधारियों को प्रायः भरकर परिरक्षित करते हैं, मतलब उनके अंदर क्या करते हैं, हम घास फूस भर देते हैं उनके शरीर के अंदर, खाल के अंदर, तब उनको परिरक्षित किया जाता है, ठीक है। कुछ ऐसे जो केमिकल्स होते हैं उनके साथ मिला देते हैं कि वो खराब नहीं होते, ठीक है। संग्रहालय में प्रायः प्राणियों के कंकाल भी रखे जाते हैं, डायनासोर का दिखाया था ना मैंने, वैसा ही, ठीक है। अरे बाप रे, ये देखिए भर कर रखे जाते हैं पक्षियों के, मैंने बताया ना, तो इनको क्या किया गया है, भर के रखा गया है। लग रहा है कहीं से इनको भर के रखा है, पर इनके अंदर ऐसे केमिकल्स के साथ चीजों को भर के रखा जाता है कि एज इट इज लगते हैं। ओके, हम्म, आह, ये देखिए कैसा लग रहा है ये, ये क्या है हमारा, ये फुल टर्म ह्यूमन बेबी है, फुल टर्म मतलब पूरे नौ महीने का, ठीक है, और बहुत हेल्दी बेबी है जिसको प्रिजर्व करके रखा गया है। हम्म, ये डेड ही हुआ होगा इसीलिए इसको प्रिजर्व करा है, इसको मार के नहीं रखा है, प्लीज कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, ठीक है। कि आ, ऐसा होता है कि जैसे कभी कोई बच्चे का मतलब पैदा होते ही उसकी डेथ हो जाती है ना, तो क्या होता है उसको आगे की स्टडी के लिए कभी कभी हाँ उसको क्या करते हैं, रख लेते हैं प्रिजर्व करके, ठीक है, इसलिए ये क्या है, ये एबनॉर्मल है, ठीक है, लेकिन ये पूरा है 9 महीने का, लेकिन ये क्या है, एबनॉर्मल है, इसमें कमी है। ये सब क्यों होता है, जब हम एमबीबीएस करते हैं तो वहां हमें इन सब चीजों के बारे में जान-, जानकारी होना जरूरी होता है, इसीलिए इनको प्रिजर्व किया जाता है, ठीक है। ये क्या है, full term embryo of golden langur, langur होता है ना लंगूर, ये उसका फुल टर्म एम्ब्रियो है, मतलब पूरा एक हेल्दी, हेल्दी बेबी है, किसका, लंगूर का, ठीक है। ये एबनॉर्मल है लेकिन ह्यूमन बेबी है, ये पूरा अपना फिट एंड फाइन, ठीक है। कितना प्यारा लग रहा है ना ये। चलो आगे बढ़ते हैं। आह, ये देखो बटरफ्लाई, मैंने कहा था ना पिन के साथ रखते हैं। देखो इसमें क्या था, लिक्विड में सेव किया था हमने, है ना। इसमें क्या था, अंदर भरकर सेव किया था, खाल के अंदर भर के, ठीक है। इसमें लिक्विड के साथ, इसमें पिन के साथ, और इनमें फिर से लिक्विड के साथ। हम्म, इस तरीके से देखो, देखा होगा आपने लैब में, ऐसे ही मिलते हैं हमारे स्कूल के लैब्स में, यही रखे होते हैं इस तरीके से। एक कांच की शीशी होती है और इस तरीके से लेबल लगा होता है, देखना आप अपने लैब में जाके। चलो, कुंजी अथवा चाबी। अब इन सब से अलग हटके हमारे पास एक और टॉपिक आता है, कुंजी अथवा चाबी। हम्म, तो यहाँ क्या होता है, ये एक अन्य साधन सामग्री है, मतलब एक और सोर्स है जिससे हमें पता चलता है। चाबी क्या होता है, की, है ना। एक ताला आप कैसे खोलोगे, की से ही खोलोगे ना, हाँ। और कुंजी क्या होता है, गाइड, जो हमें गाइड कर रहा है, ठीक है। यूज करते हो ना कुंजी, ये साइंस की है, ये ये बायोलॉजी की है, फिजिक्स की है, एसएसटी की है, मैथ की है, कुंजी यूज करते हो ना। क्या होती है वो, गाइड होता है ना, कि वो हमको गाइड कर रहा है ना, हमें हेल्प कर रहा है, राइट। हम्म, जिसका प्रयोग समानताओं तथा असमानताओं पर आधारित होकर पौधे तथा प्राणियों की पहचान में यूज किया जाता है, ठीक है। यह कुंजी विपरीत लक्षणों जो प्राय जोड़ों या, या युग्मकों जिन्हें युग्मित कहते हैं, ठीक है, उसमें बेस्ड होती है। कुंजी दो विपरीत विकल्पों को चुनने को दर्शाती है, दो अपोजिट जो चॉइसेस होती हैं उनको चुनने में ये हेल्प करती है। इसके परिणाम स्वरूप एक को मान्यता तथा दूसरे को अमान्यता प्राप्त होती है। जब हम ये कुंजी या ये जो चाबी यूज करेंगे तो क्या होगा, अगर मेरे पास दो चीजें हैं तो इसके बेसिस पे कि इनमें क्या समानताएं हैं और क्या असमानताएं हैं, हम एक को क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे और एक को रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। कुंजी में हर एक कथन मार्गदर्शन का कार्य करता है, मार्गदर्शन मतलब रास्ता दिखाने का कार्य करता है, ठीक है। पहचानने के लिए हर एक वर्ग की संवर्ग जैसे कुल, वंश तथा जाति के लिए अलग-अलग वर्ग की कुंजी की आवश्यकता होती है। ओके, यहां तक सभी को क्लियर? ओके, तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम फिर आता है हमारे पास एक और टॉपिक, फ्लोरा पुस्तक। फ्लोरा क्या होता है? इसमें किसी क्षेत्र के पौधे तथा उसके व्यवस्थानों अवस्थानों के विषय में जानकारी होती है, पौधों के बारे में जानकारी जानकारी होती है, ठीक है। कहते हैं फ्लोरा एंड फोना, हाँ तो ठीक है। तो क्या होता है, जो कोई क्षेत्र होता है उसके जो पौधे होते हैं वहां पे पौधे और वो स्थान, इन दोनों के बारे में इस पुस्तक में जानकारी होती है, ठीक है। यह उस विशेष क्षेत्र में मिलने वाले पौधों की स्पेशीज की विषय सूची देती है। इस बुक में क्या होता है कि वो जो स्पेशल एरिया है उसमें जो हमें वहां पौधे मिल रहे हैं, हम्म, उनकी जो स्पीशीज है उससे रिलेटेड चीजें उसमें मिलेंगी आपको। अच्छा ये पौधा है, ये इस वाले एरिया में मिल रहा है, अच्छा इसमें ये खासियत है, मतलब ये सारी चीजें वहां पे मिलती हैं, ठीक है। हम्म, फिर दूसरी आती है नियम पुस्तिका। हम्म, उस क्षेत्र में पाई जाने वाली स्पेशीज को पहचानने में सहायता मिलती है। नियम पुस्तिका, नियम मतलब रूल, रूल्स बुक हो गई है कि भाई जिस क्षेत्र में कोई जो स्पेशीज मिल रही है उसको पहचानने के लिए ये क्या करती है, हेल्प करती है। हम्म, ओके। फिर लास्ट आता है मोनोग्राफ। इसमें किसी एक टेक्सॉन की पूरी जानकारी होती है, सिर्फ एक टेक्सॉन की पूरी जानकारी, ठीक है, ओके। तो अगला क्या है हमारा, चैप्टर व्यू। ओके, तो हमारा चैप्टर यहाँ पे फिनिश हो गया। अब आपने सोच, आप सोच रहे होंगे कि मैडम ये जो आपने पढ़ाया हमारी जो हमारी बुक है उसमें तो है ही नहीं, है ना। तो जो नया सिलेबस है उसके हिसाब से ये आपकी बुक में नहीं मिलेगा, ये पुराने सिलेबस के हिसाब से था। जिनके पास पुरानी जो टेक्स्ट बुक है उनको ये सारे टॉपिक बहुत इजीली देखने को मिल जाएंगे। लेकिन ये सिर्फ इसीलिए आप सभी को बताया गया है कि अगर NEET के एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर ये सभी चीजें बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेंगी, क्योंकि NEET के में क्या होगा, वो ये नहीं देखेंगे ना कि अच्छा ये सिलेबस से अभी हटाए या पहले हटाए, ये चीजें वहां पे इंपॉर्टेंट है, हम्म, इसलिए ये चीजें आपको यहाँ पर बताई गई हैं, ठीक है। इसलिए जो नई टेक्स्ट बुक वाले हैं वो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होंगे, वो भी इन चीजों को याद करेंगे। ये इसीलिए बताई गई है because ये इंपॉर्टेंट है, ओके, ठीक है। तो आज का चैप्टर हमारा यहाँ पे खत्म होता है। ओवरव्यू करते हैं कि इस पूरे चैप्टर में हमने क्या-क्या पढ़ा था। सबसे पहले हमने बात करी थी कि जीव क्या होते हैं, है ना, जीव क्या होते हैं। जीवों में हमने क्या देखा था, लक्षण देखा था, फिर विशिष्ट लक्षण देखा था, विशिष्ट लक्षण, ठीक है। उसके बेसिस पे हमने क्या किया था, वैज्ञानिक नाम रखे थे, वैज्ञानिक नाम रखे थे वर्गीकरण करने के बाद, वर्गीकरण करने के बाद, है ना। फिर हमने क्या किया था, हमने कार्ल लीनियस के बारे में पढ़ा था, हम्म, कि उन्होंने ही ये वर्गीकरण दिया था। किसका वर्गीकरण दिया था उन्होंने? आम का दिया था, आम का, मैंजीफेरा इंडिका। और हमने वैज्ञानिक नाम लिखने के क्या किए थे, हमने कुछ नियम देखे थे, हम्म। और फिर हमने आज की क्लास में क्या पढ़ा, हमने आज की क्लास में क्या पढ़ा, हमने आज की क्लास में पढ़ा, क्या लिखे, चलो यहीं से लिख देते हैं। हमने आज की क्लास में पढ़ा कि वर्गीकरण के लिए जो क्या हेल्प करते हैं, है ना, कौन से साधन, तो हमने पढ़ा वर्गीकी सहायता साधन, है ना, कौन से साधन जो वर्गीकी जो होते हैं उसमें हेल्प करते हैं, हमने ये पढ़े। उसमें क्या थे, एक जीवित था मतलब सजीव, दूसरा मृत। सजीव में हमने क्या पढ़ा, वनस्पति उद्यान और जंतु उद्यान के बारे में पढ़ा, है ना। और मृत में क्या पढ़ा हमने, हर्बेरियम और हर्बेरियम और संग्रहालय के बारे में पढ़ा, है ना। हाँ ठीक है। उसके बाद हमने क्या पढ़ा कि कुंजी और चाबी, कुंजी अथवा चाबी, इसके बारे में पढ़ा। हम्म, तो ये टोटल हमने अपना ओवरव्यू कर लिया है चैप्टर का कि हमने इस चैप्टर में मेन मेन ये चीजें पढ़ी है, ठीक है। अब फाइनली चैप्टर के एंड में मुझे लगता है कि आप सबको ये चैप्टर समझ में आया होगा। हम्म, आया है समझ में? समझ में आया है तो प्लीज कमेंट में जरूर बताना, और आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक भी करना, और आपको लगता है यूजफुल है तो प्लीज अपने दोस्तों का शेयर करो ताकि उनकी भी नॉलेज क्या हो बढ़े आपके साथ साथ, ठीक है ना। ओके, तो मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, हाँ, एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी अच्छे से रहिए, खुश रहिए, खूब सारी पढ़ाई करिए, मस्ती करिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए टाटा।